Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे V neck placket बनाना। बहुत इजी तरीके से मैं बताऊंगी, आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जी यहाँ पर 17 इंच लंबा और 10 इंच चौड़ा मैंने एक फैब्रिक लिया है और उसके बैक साइड पर जो हमारी पेपर फॉर्म होती है ना, पेपर फ्यूजिंग, वो मैंने पेस्ट कर दी है, देख सकते हैं आप लोग। अब इसको हम इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और नेक का निशान लगाएंगे। और सबसे पहले ना मैं यहाँ पर इस तरह से ऐसे पिनअप कर दूंगी इसको, ताकि ये बिल्कुल भी हिले नहीं और हमारा नेक बिल्कुल एक जैसा कट हो। तो देखिए 3 इंच हमने चौड़ाई रखनी है, खुलकर ये 6 इंच हो जाएगी। तो देखिए 3 इंच मैं जो है नेक की चौड़ाई रख रही हूँ और 7 इंच पर जो है मैं लंबाई का निशान लगा रही हूँ। 6.5 मुझे नेक चाहिए तो मैं 7 पर लगा रही हूँ, हाफ इंच हमारा कंधे की सिलाई में चला जाएगा, ठीक है जी। और अब इस तरह से ऐसे स्केल रखकर हमने इसको ऐसे वी शेप में इस तरह से ऐसे जो है लाइन खींच देनी है। अब 1 इंच जो है बाहर की तरफ से मैं इस तरह से ऐसे पूरी वी जो हमने बनाई है उस पर ऐसे निशान लगाऊंगी और पूरा नीचे तक जो है एक एक इंच का जो हमारा प्लैकेट बनेगा ना, एक एक इंच का मार्जिन लेते हुए इस तरह से ऐसे पूरा नीचे तक हमने निशान लगा देना है। अब स्केल की हेल्प से जो हमने वी बनाई है, सबसे पहले हम वहाँ पर इस तरह से ऐसे लाइन खींचेंगे और अब नीचे की साइड हम ऐसे स्ट्रेट। अब जो बीच में एक ये ऐसे किनारी सी बन गई है, इसको हम हल्का सी हल्की सी जो है गोलाई दे देंगे। अब अगेन हम इसको पिनअप करेंगे और अब जैसे जैसे हमने इस पर निशान लगाए हैं सेम वैसे ही वैसे हम इसको कट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब इस साइड से बिल्कुल वी शेप में हम इसको कट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब इसको हमने साइड कर देना है और जो हमारी कुर्ती है उसका फ्रंट साइड हमने ऐसे डबल फोल्ड करके रखना है और जो ये नेक हमने कट किया है इसके ऊपर हम इसको इस तरह से ऐसे रखेंगे और यहाँ पर जो है हम इस तरह से ऐसे निशान लगा लेंगे वी शेप में। ये देखिए बिल्कुल इसके बराबर ही। और अब ये जो हमने नेक पर निशान लगाया है इसको भी हम कट कर देंगे, ये देखिए इस तरह से। और खुलने पर ये कुछ इस तरह से ऐसे वी शेप दिखेगा, ये देखिए कुछ इस तरह से। अब जो हमने प्लैकेट बनाया था उसकी भी पिन हम खोल देंगे और वो हमारा कुछ ऐसा दिखेगा। अब जो है हमने इस पर lace लगानी है, तो ये मैंने जो है ऑर्गेन्जा वाली थ्रेड lace है। प्लैकेट हमने सीधा रखना है, lace को उल्टा रखना है और इसके किनारे किनारे हमने इस तरह से ऐसे जो है सिलते जाना है। ये देखिए मार्जिन आपने बिल्कुल एक बराबर रखना है। मैं जो हमारे बूट का पैर होता है ना उसका जो है हिसाब लेकर चल रही हूँ मार्जिन का, ताकि बिल्कुल एक जैसी सिलाई हो। सिलाई बिल्कुल एक जैसी और फिनिशिंग के साथ लगानी है, तभी आपका प्लैकेट जो है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनेगा। तो देखिए पूरा नीचे तक जो है मैं इसी तरह से ऐसे सिल लूँगी। और अब यहाँ पर ना बहुत अच्छी देखिए एक we create होगी। तो देखिए इस तरह से हम इसको ऐसे सिल लेंगे और जो मेरा मार्जिन है वो मैं बिल्कुल जो है मेरी मशीन का जो बूट है उसके पैर के बराबर ही जो है मैं सिल रही हूँ। तो देखिए इस तरह से जो है हम नीचे से इसको सिलते हुए लाएंगे, पूरा ऊपर तक जो है जो भी एक्स्ट्रा lace है उसको कट कर देंगे।
और अब जो है हमने जब हम एंड करते हैं सिलाई का तो आपने पक्का ज़रूर करना है, ठीक है जी। तो देखिए पक्का कर कर हम इसको इस तरह से ऐसे, अब जो नीचे हमारा ये इस तरह से है ना कॉर्नर, तो यहाँ पर जो है हम ऐसे कट्स लगाएंगे ताकि ये अच्छे से बैठ सके। अब हमने इसको ऐसे पलट देना है। तो देखिए पीछे की साइड ना इस तरह से ऐसे एक वी बन जाएगी, ये देखिए इस तरह से ये कुछ क्रिएट होगा। और अब सबसे पहले ना हम इस पर अच्छे से जो है आयरन कर देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से जो है हमारा प्लैकेट बैठ जाए। तो चलिए मैं आयरन करके दिखाती हूँ। तो देखिए आयरन करने के बाद जो है ये कुछ इस तरह से दिख रहा है, वाइट पर दिख नहीं रहा था तो इसलिए मैं आपको ऐसे रख कर दिखा रही हूँ। अब जो ये हमारा प्लैकेट बनकर तैयार हुआ है इसको हमने अपनी कुर्ती पर अटैच करना है। तो चलिए देखिए उल्टी साइड से हमने अपनी कुर्ती रखनी है, बैक साइड से, और जो हमारा नेक है उसको भी जो है हम उल्टा रखेंगे इस तरह से इसके ऊपर, और यहाँ से हमने जो है इस पर स्टिच लगानी है। तो देखिए अब यहाँ से जो है हम इसकी स्टिचिंग लगाना शुरू कर देंगे और मार्जिन आपने वही बराबर रखना है बिल्कुल, तभी आपका जो है बहुत सुंदर जो है नेक बनेगा। और मैंने ना पहले पिनअप कर लिया है इसको ताकि स्टिचिंग करने में आसानी हो, क्योंकि ये जो फैब्रिक है ये सेटिन टाइप है तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है फिसलता है, तो इसलिए मैंने जो है पिन का यूज़ किया है। अगर आप लोग कॉटन पे बनाएंगे ना तो ईजिली जो है ऐसे भी बन जाएगा। बाकी अगर आप पिनअप करके बनाएंगे तो ना फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है और मतलब ख़राब होने का कोई भी जो है गुंजाइश नहीं होती। तो देखिए इस तरह से जो है हमने नेक पर सिलाई लगा दी है। अब हमने सारी पिन्स जो भी थी हमारी उनको हटा देंगे और यहाँ पर ना हम ये जो हमने वी है ना वहाँ पर हमने इस तरह से ऐसे कट लगाना है ताकि ये अच्छे से पलट सके। अब हम सारी पिन्स निकाल देंगे और जो भी एक्स्ट्रा थ्रेड वगैरह है उसको कट कर दीजिए। और अब इसके ना बीच में हमने इस तरह से ऐसे सिलाई लगानी है, ये देखिए इसको ऐसे बैठाते हुए हम सिलाई लगाते जाएंगे। और सिलाई आपने बिल्कुल भी टेढ़ी मेढ़ी नहीं करनी है, बिल्कुल अच्छे से जो है आपने लगानी है फिनिशिंग के साथ। तो देखिए इस तरह से ऐसे इसको बिठाते हुए जो है हम पूरी जो हमने वी शेप बनाई है उस पर इसी तरह से ऐसे ही सिलाई लगा देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब इस ये जो है हमारा नेक पलट गया है, ये देखिए ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब अगेन हमने इस पर जो है आयरन करनी है और इसको बहुत अच्छे से जो है बैठाना है। पिनअप कर दूंगी ताकि जब मैं स्टिचिंग करूं तो हमारा जो नेक है वो बिल्कुल जो है बीच में आए, बिल्कुल भी इधर उधर ना जाए। अब हमने पिनअप कर लिया है, अब ये वाली सिलाई हम लगाएंगे। मैंने पिनअप भी कर लिया और अच्छे से जो है इसको आ, मतलब आ, आयरन कर दिया था, प्रेस कर दिया था, तो ये बहुत अच्छे से बैठ गई है। अब जो हमारी lace लगी है ना उस lace पर हम इस तरह से ऐसे सिलाई लगा देंगे तो जो हमारा प्लैकेट है वो हमारी जो हमारी कुर्ती है ना उस पर बिल्कुल अच्छे से जो है अटैच हो जाएगा। अब इसी तरह से जो है पूरे प्लैकेट पर हम ऐसे ही सिलाई लगा देंगे। और ये वाली सिलाई ना आपने ज़्यादा छोटी नहीं लगानी है, नॉर्मल बिल्कुल जो है सिलाई लगानी है आपने। ज़्यादा छोटी सिलाई ना हमारी खिंचने लगती है।
तो जी ये हमारा जो है कंप्लीट हो गया है, देख सकते हैं आप लोग। और फिनिशिंग आप लोग देखें कितनी अच्छे से जो है हमारा ये बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए मैं आप लोगों को जो है थोड़ा पास से भी दिखा देती हूँ ताकि आप लोगों को पता चल सके। तो फ्रंट साइड से ये कुछ ऐसा और बैक साइड से भी जो है हमारी बहुत अच्छी फिनिशिंग आई है। कोई भी ओवरलॉक वगैरह किसी भी चीज़ की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरह से आप लोग जो है प्लैकेट बनाएंगे तो ये देखिए बैक साइड से भी जो है हमारी कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। तो गाइज़ यही था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अब इस इस जो ये जो मैंने ये पाकिस्तानी स्टाइल कुर्ती बनाई है, इसकी कटिंग और स्टिचिंग का फुल ट्यूटोरियल जो है जब भी, भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगी तो उसमें आएगा। और गाइज़ आप लोग ना मुझे Instagram पर भी फॉलो कर लें, क्योंकि जब भी, भी मैं कुछ भी बनाती हूँ, जब पहनती हूँ तो वो मैं Instagram पर रील अपलोड करती हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।